हलो फ्रेंड्स मैं सलब शब्बिर उसेन और वाचिंग फीजियो टॉक दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ग्लोसो फेरेंजल ब्रीधिंग के बारे में ग्लोसो फेरेंजल ब्रीधिंग क्या होती है इसका फाइदा क्या होता है साथ ही आपको बताएंगे कि यह ट्रिक मूँमेंट जो होता है उसको किस ने डिसकावर किया ग्लोसो फेरेंजल ब्रीधिंग के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें चैनल पर नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लिज एक तरीकी की पॉजिटिव प्रेशर वेंटिलेशन है इसमें होता क्या है कि जो एयर के बॉलसेस हैं उनको पेशेंट्स गल्प करता है बेसिकलिए यह तरीकी का ट्रिक मूँमेंट है जिसको की अब्जब किया गया डेल के दुआरा 1951 के अंदर दोस्तो ऐसे पेशेंट्स जिनके अंदर respiratory muscle paralysis होता है ऐसे केस में vital capacity जो होती है lung की वो reduce हो जाती है तो इस केस में glossopharyngeal breathing बहुत ही ज्यादा useful होती है उनके lung compliance को और chest wall compliance को maintain और improve करने के लिए दोस्तो basically glossopharyngeal breathing में जो air boluses होते हैं उनको forcefully lungs के अंदर डाला जाता है जिसकी मदद से lungs का जो chest wall compliance है और lung compliance है वो improve होता है basically इस तरीके से आप lung की vital capacity को बढ़ाते हैं दोस्तो आपने देखा होगा ऐसे patient जिसमें respiratory muscle paralysis होता है जैसे कि जो tetraplegic patient होते हैं polyomyelitis के case में दोस्तो ऐसे patients बहुत ज्यादा dependent रहते हैं mechanical ventilation पर तो mechanical ventilation को substitute करने के लिए आप glossopharyngeal breathing का इस्तिमाल कर सकते हैं जिसमें air के boluses को forcefully lungs के अंदर डाला जाता है तो ऐसे case में आप glossopharyngeal breathing की मदद से mechanical ventilation को काफी हद तक substitute कर सकते हैं और आपके जो lungs की vital capacity है उसको maintain और improve कर सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में आपको बताया glossopharyngeal breathing के बारे में उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तो आज की वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share and subscribe करना न भूले Thank you for watching Physiotalk